नमस्कार साथियों, आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है। तो आज की वीडियो में हम प्रोनाउन चैप्टर को डिस्कस करेंगे। अगर आपने पिछले नाउन चैप्टर की वीडियोस को नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो प्रोनाउन चैप्टर में जितने भी रूल्स हैं उनको चलिए शुरू करते हैं और उनको डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, फर्स्ट यहाँ पर रूल दिया गया है, पर्सनल प्रोनाउन का नंबर, जेंडर और पर्सन सदैव उसी नाउन के अनुसार होना चाहिए जिसके लिए पर्सनल प्रोनाउन का प्रयोग किया गया है। अब देखिए, इन प्रोनाउन के 10 प्रकार होते हैं। उन 10 प्रकार में से एक होता है पर्सनल प्रोनाउन। किसी व्यक्तिवाचक सर्वनाम की यहाँ पे बात की गई है पर्सनल प्रोनाउन की। तो पर्सनल प्रोनाउन का किसी भी सेंटेंस में अगर यूज हुआ है तो उसी पर्सनल प्रोनाउन के अनुसार उसका नंबर यानी सिंगुलर नंबर है या प्लूरल नंबर है या जेंडर अगर फेमिन जेंडर है या मैस्कुलिन जेंडर है तो उसी के अनुसार प्रोनाउन का भी यूज होगा। तो देखिए यहाँ पर एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। Rakesh is a very intelligent boy. अब यहाँ पर हम देखते हैं कि राकेश जो नाउन दिया गया है वो सिंगुलर नंबर का सब्जेक्ट है और इसका जेंडर भी मैस्कुलिन है, तो इसके लिए हम सिंगुलर नंबर के प्रोनाउन का ही यूज सेंटेंस के बाद के हिस्से में करेंगे। तो यहाँ पर देखिए आगे दिया गया है they always do her work according to our parent. अब राकेश के बारे में ही यहाँ पर आगे बात की गई है कि राकेश अपना काम अपने पेरेंट्स के अकॉर्डिंग करता है। तो यहाँ पे फुल स्टॉप के बाद देखिए जो दूसरा सेंटेंस स्टार्ट हुआ है उसमें दे जो सब्जेक्ट दिया गया है वो राकेश के अकॉर्डिंग बिल्कुल गलत है, क्योंकि यहाँ पर राकेश सिंगुलर है तो दे का यूज नहीं होगा, यहाँ पर क्या होगा, ही का यूज होगा। ऑलवेज do her work नहीं होगा, अब यहाँ पर हर प्रोनाउन भी यहाँ पे गलत लगा है, his pronoun his यहाँ पर यूज होगा क्योंकि राकेश मैस्कुलिन है। और work according to our parents ये भी गलत होगा क्योंकि राकेश के पेरेंट की बात की जा रही है तो राकेश सिंगुलर है तो हिज की बात होगी। तो ये पूरा सेंटेंस फुल स्टॉप के बाद गलत लिखा हुआ है, तो उसको यहाँ पर सही करके देखिए यहाँ लिखा गया है Rakesh is a very intelligent boy full stop. इसके बाद राकेश के लिए यहाँ पर ही का प्रयोग किया गया है, ही ऑलवेज डज, हर की जगह पे देखिए हिज का प्रयोग किया गया है, he always does his work according to his parent. तो यहाँ पर देखिए ही, हिज और ये हिज, ये तीनों प्रोनाउन आपके यहाँ सब्जेक्ट राकेश के अकॉर्डिंग यूज किए गए हैं, उसी के अकॉर्डिंग ये तीनों प्रोनाउन यूज किए गए हैं। क्योंकि राकेश सिंगुलर नंबर है इसीलिए यहाँ पे ही का यूज हुआ है और राकेश का प्रोनाउन हमने ही यूज किया है तो इसका पजेसिव प्रोनाउन his use होगा और यहाँ पर भी his use होगा, राइट। चलिए, तो I hope आपको ये रूल समझ में आ गया होगा। आगे देखते हैं सेकेंड रूल। जब किसी कलेक्टिव नाउन के लिए प्रोनाउन का प्रयोग करना होता है और उसे अगर संयुक्त रूप में लिया जाए यानी कि कॉमन तरीके से उसको अगर लिया जाए तो हम सिंगुलर नंबर तथा न्यूट्रल जेंडर के प्रोनाउन it का प्रयोग करते हैं।
यानी कि जब किसी वाक्य में कलेक्टिव नाउन हो, देखिए नाउन के पाँच प्रकार होते हैं और उन पाँच प्रकार के नाउन में एक होता है कलेक्टिव नाउन, ठीक है। तो कलेक्टिव नाउन के लिए प्रोनाउन की अगर हमें आवश्यकता पड़ती है तो हम इट का यूज करते हैं, बस ये आप ध्यान रखिएगा। अब देखिए यहाँ पर एक सेंटेंस दिया गया है, एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। The committee has given his या हर या their decision. अगर ऐसा सेंटेंस आता है तो एफ बना है, एफ मतलब फॉल्स है कि कमेटी मतलब कोई एक समिति है, उसने अपना निर्णय दे दिया है, तो कमेटी ने अपना निर्णय दिया है। तो अपना शब्द की जो, अ, मीनिंग है, जो वर्ड होगा वो पजेसिव केस में हिज भी होता है, हर भी होता है, देयर भी होता है, लेकिन ये आपका सजीव के लिए होता है। लेकिन कमेटी यहाँ पर एक निर्जीव, अ, वर्ड के रूप में यहाँ पर, अ, इंग्लिश लैंग्वेज में माना जाता है। तो कमेटी के लिए हम कोई भी, अ, ही या सी या दे का कोई भी प्रोनाउन यूज नहीं करेंगे, हम कमेटी के लिए यूज करेंगे the committee has given its decision. अब यहाँ पर इट्स का यूज किया गया है, क्यों किया गया है? क्योंकि कमेटी के लिए हम न्यूट्रल जेंडर के प्रोनाउन it को ही प्रोनाउन के रूप में कंसीडर करते हैं। तो पजेसिव केस में हम इट्स डिसीजन लिखेंगे कि कमेटी ने अपना निर्णय दिया है, तो अपने यानी कि अपना का जो अर्थ है वो इट्स लगेगा, हिज नहीं लगेगा ना ही हर लगेगा, राइट। चलिए यहाँ पर एक नोट ध्यान रखेंगे, यदि कमेटी के सदस्यों को एक एक करके अलग-अलग लिया जाता है या फिर उनसे अलगाव का भाव व्यक्त होता है और उस वाक्य से ही स्पष्ट हो जाता है कि उसमें कई व्यक्ति हैं, तो हम उस कलेक्टिव नाउन के सिंगुलर होने पर भी उसके लिए प्लूरल प्रोनाउन का प्रयोग करेंगे। अब यहाँ पर आप ध्यान रखेंगे कि ऊपर वाले सेंटेंस में क्या था कि कमेटी को हमने कॉमन तरीके से लिया था, संयुक्त रूप से यहाँ पे लिया गया था। लेकिन यहाँ पर नोट में क्या बताया जा रहा है कि अब कमेटी के अलग-अलग सदस्यों की अगर बात की जा रही है, जिसमें जिससे कि हमें एक डिफ्रेंशिएट, अ, होने की बात समझ में आती है या फिर अलगाव की बात की जाती है, तो फिर हम सिंगुलर प्रोनाउन का यूज करेंगे। जैसे the committee was divided in its opinion, इसका मतलब क्या है कि कमेटी अपने विचारों में डिवाइड हो गई है, यानी उसमें मतभेद हो गया है, जिससे कि हमें पता चलता है कि अब इसमें कई लोग हैं, तो इसके लिए यहाँ पर सिंगुलर होने पर भी प्लूरल प्रोनाउन का प्रयोग करेंगे। तो यहाँ पे वॉज वर्ब भी गलत हो जाएगी, ठीक है, और इट्स प्रोनाउन भी गलत हो जाएगा। तो अब सही क्या होगा, the committee were divided in their opinion. अब यहाँ पर हम इट का प्रयोग जो यहाँ पे हमने किया था वो इट का प्रयोग ना करके यहाँ पे हम देयर का प्रयोग करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि यहाँ पे कमेटी के जो सदस्य हैं वो अलग-अलग हैं, यानी कि अलग-अलग का मतलब आपने कोई डिसीजन में किसी मत में अलग-अलग हैं, विपरीत, अ, अ, वहाँ पे उनके जवाब आ रहे हैं, तो बट गए हैं, इसकी वजह से वो प्लूरल कंसीडर किए जाते हैं, और प्लूरल कंसीडर करने की वजह से कमेटी को वहाँ पर प्लूरल मान लिया गया है, तो प्लूरल वर्ब भी लगेगी और प्रोनाउन भी प्लूरल लगेगा, राइट। चलिए आगे देखते हैं, यहाँ पर नेक्स्ट रूल दिया गया है, जब दो या दो से अधिक सिंगुलर नाउन्स उनको अगर एंड कंजंक्शन के माध्यम से जोड़ा जाता है तो उनसे जुड़े हुए शब्द समूह के लिए हम सदैव प्लूरल नंबर के प्रोनाउन का प्रयोग करेंगे। इसका मतलब ये हो कि एंड कंजंक्शन के माध्यम से अगर दो सिंगुलर नाउन को हम जोड़ते हैं तो हम प्लूरल नंबर के प्रोनाउन का प्रयोग करेंगे, क्योंकि एक और एक दो होते हैं जो कि प्लूरल हो जाएँगे, राइट। जैसे कि राखी एंड सरिता, ठीक है, राखी एक यहाँ पर सिंगुलर नाउन है और सरिता भी एक सिंगुलर नाउन है, और एंड कंजंक्शन के माध्यम से देखिए यहाँ पर ये जोड़े गए हैं, ठीक है, Rakhi and Sarita and conjunction के माध्यम से जोड़े गए हैं। तो इसकी वजह से यहाँ पर देखिए आगे दिए गए are laborious students, she always does her work properly, कि राखी और सीता बहुत ही मेहनती स्टूडेंट हैं और वो अपना काम प्रॉपरली करती हैं हमेशा। तो यहाँ पर गलती क्या है कि पहली तो गलती यहाँ पर देखिए यहाँ पर दिया गया कि सी, सी नहीं होगा। सी क्यों नहीं होगा? क्योंकि राखी एंड सरता दो व्यक्ति है, दो पर्सन है, तो इसके लिए वो प्लूरल प्रोनाउन का प्रयोग करेंगे और उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे वर्ब और ये जो हर प्रोनाउन है वो भी बदल जाएगा। तो फिर यहाँ पर क्या होगा, Rakhi and Sarita are laborious student, कि राखी और सरता मेहनती विद्यार्थी हैं। दे, अब यहाँ पर सी की जगह पर क्या चेंज किया गया है, they, they always do their work. अब यहाँ पर हर वर्क की जगह पर क्या हुआ है, their work, plural pronoun का प्रयोग किया गया है। हर यहाँ पर सिंगुलर प्रोनाउन है और देयर यहाँ पर प्लूरल प्रोनाउन है। तो रूल के अकॉर्डिंग यहाँ पर क्या दिया गया है कि हमें हमेशा ऐसी कंडीशन में प्लूरल नंबर के प्रोनाउन का प्रयोग करना है। तो इसकी वजह से सी की जगह पे दे और हर की जगह पे देयर का प्रयोग किया गया है, तभी यहाँ पर टी, टी मतलब ये आपका ट्रू हो पाया है, ऊपर वाला जो सेंटेंस है वो गलत है, एफ मतलब फॉल्स है, राइट। तो नीचे वाले सेंटेंस में सही, अ, प्रोनाउन करके लिखा गया है कि they always do their work properly. तो यहाँ पर दे और देयर का प्रयोग प्रोनाउन को चेंज करने में किया गया है और यहाँ पर वर्ब भी प्लूरल लगाई गई है, राइट। तो आप इस पॉइंट को ध्यान रखिएगा। चलिए यहाँ पर नेक्स्ट देखते हैं, यदि ऐसे दो सिंगुलर नाउन को एंड से जोड़ा जाए जिनके आगे ईच, यहाँ पर देखिए ये जो शब्द है उन पर ध्यान रखिएगा, ईच या एवरी का प्रयोग हुआ हो, तो ऐसे शब्द समूह के लिए हम सदैव सिंगुलर नंबर के प्रोनाउन का प्रयोग करते हैं। अब यहाँ पर भी, यहाँ पर वही बात कही गई है कि एंड के माध्यम से दो सिंगुलर नाउन को जोड़ा गया है। पिछले वाले रूल में भी था कि एंड के माध्यम से दो सिंगुलर नाउन को जोड़ा गया है। यहाँ पर केवल अंतर यह कि उनके आगे ईच या एवरी शब्द लगा हुआ, उन सिंगुलर नाउन के आगे ईच या एवरी शब्द का प्रयोग किया गया है। तो ऐसी कंडीशन में हम सिंगुलर नंबर के प्रोनाउन का प्रयोग करते हैं, जबकि पिछले रूल में क्या था कि वहाँ पर हम प्लूरल नंबर के प्रोनाउन का प्रयोग कर रहे थे। तो एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं, each man and each boy have done their work timely.
अब यहाँ पर देखिए मैन एक सिंगुलर नाउन है और बॉय भी एक सिंगुलर नाउन है और एंड कंजंक्शन के माध्यम से ये देखिए जुड़े भी हुए हैं, लेकिन मैन के पहले ईच लगा है और बॉय के पहले भी ईच लगा है। तो ऐसी कंडीशन में हम हमेशा सिंगुलर नंबर के प्रोनाउन या वर्ब का प्रयोग करेंगे। तो यहाँ पर हैव डन नहीं होगा, हैज डन होगा, और देयर वर्क भी नहीं होगा, हिज वर्क होगा। तो इसकी वजह से ये सेंटेंस फॉल्स है, यहाँ पर सही करके लिखा गया है each man and each boy has done his work timely. अब ये सही हुआ है। एक और एग्जाम्पल देखते हैं कि every teacher and every student. अब देखिए यहाँ पर भी एंड कंजंक्शन के माध्यम से दो सिंगुलर नाउन जोड़े गए हैं। कौन कौन? एक तो टीचर जुड़ा है और एक स्टूडेंट, उन दोनों के पहले एवरी लगा हुआ है। तो ऐसी कंडीशन में every teacher and every student should perform their duty. अब यहाँ पर देयर ड्यूटी का प्रयोग गलत हुआ है क्योंकि ऐसी कंडीशन में हम सिंगुलर प्रोनाउन का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पर सही करके देखिए लिखा गया है every teacher and every student should perform his duty. यहाँ पर देयर ड्यूटी की जगह पे हिज ड्यूटी का प्रयोग किया गया है, तभी ये सेंटेंस टी मतलब ट्रू हो पाया है, राइट। तो इस पॉइंट को आप ध्यान रखिएगा कि इन रूल्स में छोटी सी बारीकियां हैं, उनको आपको समझना है, राइट। चलिए आगे यहाँ पर एक और रूल देखते हैं। जब दो या दो से अधिक सिंगुलर नाउन्स को कुछ कंजंक्शन जैसे कि और, आइदर और, नाइदर नॉर, नॉर, इनसे अगर जोड़ा जाता है तो ऐसे शब्द समूह के लिए हम सदैव सिंगुलर प्रोनाउंस या वर्ब का प्रयोग करते हैं। यहाँ पर देखिए एक सिमिलर रूल ही यहाँ पर आपको देखने को मिलता है कि दो या दो से अधिक सिंगुलर नाउन अगर हैं और उनको और या नॉर या आइदर और नाइदर नॉर, इनसे अगर इनका जुड़ाव होता है या इन कंजंक्शन के माध्यम से उनको वाक्य में प्रयोग किया जाता है तो सिंगुलर प्रोनाउन का प्रयोग करेंगे। जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल दे दिया गया है आइदर अनुज और Aditya should try their best to help their friends, यानी कि या तो अनुज को या फिर आदित्य को अपना बेस्ट परफॉर्म करना चाहिए, अपनी बेस्ट कोशिश करनी चाहिए कि अपने मित्र की हेल्प की जाए। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि ट्राई देयर बेस्ट यहाँ पर गलत है, ठीक है। क्यों गलत है? क्योंकि यहाँ पर ये जो सब्जेक्ट दिए गए हैं अनुज और आदित्य, ये दोनों एक साथ काम नहीं करेंगे, या तो अनुज काम करेगा या आदित्य काम करेगा। तो इसकी वजह से ये केवल एक ही प्रोनाउन है और इसकी वजह से सिंगुलर नंबर की प्रोनाउन को यहाँ पर यूज करना पड़ेगा। तो ये फॉल्स सेंटेंस है। ट्रू क्या होगा? आइदर अनुज और Aditya should try his best. अब यहाँ पर देयर की जगह पे देखिए हिज बेस्ट का यूज किया गया है टू हेल्प हिज फ्रेंड. यहाँ पर लास्ट में देयर दिया गया था, वो भी चेंज किया गया कि देयर की जगह पे हिज फ्रेंड सही होगा, राइट। चलिए आगे देखते हैं, एक और एग्जाम्पल दिया गया है neither the carpenter nor the blacksmith, ठीक है, ना ही बढ़ई और ना ही लोहार आर डूइंग Their work properly, तो ये दोनों अपना काम प्रॉपरली नहीं कर रहे हैं। तो इस कंडीशन में हम क्या देखते हैं कि कारपेंटर और ब्लैक स्मिथ जो वर्ड है, जो नाउन है, वो नाइदर नॉर से जुड़े हुए हैं। तो ऐसी कंडीशन में रूल क्या कहता है कि उनको सदैव सिंगुलर प्रोनाउन या वर्ब का प्रयोग वहाँ पे करना है। यहाँ पर गलती किया हुआ है, यहाँ पर देखिए प्लूरल वर्ब लगाया गया है आर, और डूइंग their work यानी प्लूरल प्रोनाउन भी यहाँ पे यूज किया गया है कि वो अपना काम प्रॉपरली नहीं कर रहे हैं, तो अपना की जो मीनिंग है यहाँ पर देयर लगी है जो कि प्लूरल प्रोनाउन है, तो वो गलत है, इसीलिए यहाँ पे यहाँ पर फॉल्स का प्रयोग किया गया है। तो इसको देखिए सही करके कैसा लिखा गया है कि neither the carpenter nor the blacksmith is, यहाँ पर आर की जगह पर क्या चेंज किया गया है, इज का प्रयोग किया गया है, और डूइंग his work, there की जगह पे his work properly. अब ये सेंटेंस ट्रू हुआ है यानी कि सही हुआ है। तो प्रोनाउन के इस रूल को भी आप ध्यान रखिएगा। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर रूल दिया गया है जब एक सिंगुलर और एक प्लूरल नाउन। अब यहाँ पर देखिए थोड़ा कंडीशन बदला है कि एक सिंगुलर नाउन होगा और एक प्लूरल नाउन होगा, अलग-अलग होगा। पिछले रूल में क्या कि दोनों सिंगुलर थे, तो यहाँ पर दिया गया है जब एक सिंगुलर तथा एक प्लूरल नाउन को और, आइदर और, नाइदर नॉर इन कंजंक्शन से जोड़ा जाता है तो इस कंडीशन में कंजंक्शन से जुड़े हुए शब्द समूह के लिए हम सदैव प्लूरल नंबर के प्रोनाउन का प्रयोग करते हैं। तो देखिए तुरंत रूल चेंज हो गया। पिछले रूल में भी आइदर और नाइदर नॉर से जो, अ, नाउन है वो जोड़े गए थे, यहाँ पर भी आइदर और नाइदर नॉर से जो नाउन है वो जोड़े गए हैं, लेकिन अंतर क्या है कि पिछले वाले रूल में दोनों सिंगुलर थे और यहाँ पर क्या है कि एक सिंगुलर है और एक प्लूरल है। तो ऐसी कंडीशन में हम प्लूरल नंबर के प्रोनाउन का प्रयोग करेंगे। पिछले रूल में क्या था, सिंगुलर। तो देखिए एग्जाम्पल यहाँ पर देख लेते हैं कि आइदर द बॉय, एक यहाँ पर सिंगुलर यहाँ पर नाउन दिया गया है आइदर द बॉय और his friends. अब यहाँ पर फ्रेंड्स प्लूरल शब्द दिया गया है क्योंकि फ्रेंड में यहाँ पे एस लगा हुआ है तो ये प्लूरल है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि आइदर और से एक ये बॉय सिंगुलर और फ्रेंड्स प्लूरल, ये दो अलग-अलग नाउन जुड़े हुए हैं, तो इसके लिए हम प्लूरल वर्ब के प्रोनाउन या वर्ब का प्रयोग करेंगे। तो हैज ट्राइड his best गलत हो जाएगा। क्या होगा सही, आइदर द बॉय और his friends have tried, क्योंकि यहाँ पर प्लूरल वर्ब का प्रयोग किया जाएगा। हैज की जगह पे क्या लगेगा, हैव ट्राइड, और his best की जगह पे their best to do this, ये काम करने के लिए ये काम उनको, अ, ट्राई करना चाहिए। तो ये वर्ब भी यहाँ पे चेंज हो गया और प्रोनाउन भी चेंज हो गया। एक और एग्जांपल देखते हैं, neither the captain nor the players has neglected his duty, ना ही कैप्टन को और ना ही उनके प्लेयर्स को अपनी ड्यूटी से इनकार करना चाहिए, हैज नेग्लेक्टेड हिज ड्यूटी। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि कैप्टन सिंगुलर नाउन है और प्लेयर्स ये आपका प्लूरल नाउन है और दोनों को नाइदर नॉर से जोड़ा गया है, ठीक है, neither the captain nor the players, दोनों को नाइदर नॉर से जोड़ा गया है, तो इसमें एक सिंगुलर है और एक ये प्लूरल है। तो इसकी कंडीशन में हमें has neglected his duty use नहीं करना है, हमें यहाँ पे क्या करना है, कि neither the, uh, captain nor the players have neglected their duty, ठीक है, ये पॉइंट आप ध्यान, ध्यान रखेंगे, यहाँ पर हैव लग जाएगा, तो हैव नेग्लेक्टेड देयर ड्यूटी, तो यहाँ पे प्लूरल वर्ब के प्रोनाउन और प्लूरल वर्ब के वर्ब का प्रयोग किया गया है, राइट। प्लूरल यहाँ पे प्लूराउन हिज की जगह पे देयर लगा है और प्लूरल वर्ब हैज की जगह पे हैव लगा है, तो ये आप रूल ध्यान रखिएगा। एक और यहाँ पर रूल देखते हैं, यदि किसी वाक्य में एंड से जुड़े हुए दो नाउन एक ही व्यक्ति का बोध अगर उनसे होता है तो हम सदैव एंड से जुड़े हुए शब्द समूह के लिए सिंगुलर प्रोनाउन का प्रयोग करेंगे। अब देखिए एंड से जुड़े हुए फिर से दो नाउन है, लेकिन इसमें आपको, अ, हिंदी में अर्थ लगा के या उसको समझ के पता करना होगा कि एंड से जुड़े दो नाउन तो हैं, लेकिन क्या वो एक ही व्यक्ति है? अगर वो एक ही व्यक्ति है तो सिंगुलर प्रोनाउन लगेगा। और उसी का देखिए यहाँ पर अपवाद भी देखिए आगे यहाँ पर दिया गया है कि परंतु एंड से जुड़े हुए दो प्रोनाउन से अलग-अलग व्यक्ति का बोध होता है तो उसके लिए प्लूरल प्रोनाउन का प्रयोग करना चाहिए। तो वो तो आपको अर्थ लगा के पता करना होगा कि एंड से जुड़े हुए दो प्रोनाउन अगर एक ही व्यक्ति की ओर इशारा कर रहे हैं तो सिंगुलर, और वो दो प्रोनाउन अलग-अलग व्यक्ति हैं तो प्लूरल, तो प्लूरल प्रोनाउन या वर्ब का प्रयोग करना पड़ेगा। तो एग्जाम्पल से समझते हैं, जैसे यहां पर दिया गया है the chairman and the manager, ठीक है, तो यहां पर क्या देखते हैं कि द चेयरमैन, चेयरमैन के पहले यहां पर द का प्रयोग किया गया है, ठीक है, और द मैनेजर, मैनेजर के पहले भी द का प्रयोग किया गया है, तो दोनों नाउन के पहले द का प्रयोग किया गया है और एंड से वो जुड़े हुए हैं। तो जब भी किसी भी नाउन के पहले द लगा हो और अगर वाक्य में दो नाउन है और दोनों के पहले द लगा है तो इससे हम स्पष्ट समझ पाते हैं कि वो दोनों व्यक्ति कैसे हैं, अलग-अलग हैं, ठीक है। The chairman and the manager of the company, ठीक है, have tried their best to solve the case soon, तो यहां पर ये फॉल्स हो जाएगा, ठीक है। क्या होगा, किसी कंपनी का मैनेजर और चेयरमैन यहाँ पर अलग-अलग अगर हैं तो अलग-अलग यूज करेंगे, ठीक है, तो फॉल्स होगा, has tried his best to solve the case soon होगा, और यहाँ पर एक ही व्यक्ति अगर है तो एक के पहले यहाँ पर दा का यहाँ पे विलोपन करना पड़ेगा, यानी कि हटाना पड़ेगा। अब ये हो गया एक ही व्यक्ति, राइट। चलिए अब दूसरे एग्जाम्पल में क्या था कि the the principal and the manager has given his decision, कि प्रिंसिपल और मैनेजर ने अपना क्या दे दिया है, निर्णय दे दिया है। अब ये दोनों अलग-अलग व्यक्ति हैं तो यहाँ पे हैज का प्रयोग नहीं होगा, यहाँ पे हैव का प्रयोग होगा, हैव गिवन देयर डिसीजन होगा, तब ये फॉल्स सही में बदल जाएगा, ठीक है। तो आज की वीडियो में हमने कुछ प्रोनाउन के रूल्स को डिस्कस किया, I hope आपको वो समझ में आए होंगे, और आगे की एक दो वीडियोस में और भी प्रोनाउन के सारी, सारे जो भी रूल्स हैं उनको कवर किया जाएगा। तो तब तक, अ, आप रिवीजन करते रहिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।